आज इस वीडियो को देख के gerbera plant से रिलेटेड जो भी कंफ्यूजन आपके माइंड में है कि उसको कौन सा फर्टिलाइज़र देना है, कैसे उसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र देना है, किस तरीके से स्प्रे करना है और बाकी पूरी A to Z information मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद फिर आपको gerbera से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन नहीं रह जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? Love for Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे कि आप देख ही रहे हैं कितना ही खूबसूरत प्लांट है। तो ये फूल जितना ही खूबसूरत है उतना ही ज़्यादा मेंटेनेंस भी मांगता है। ये थोड़ा सा नाजुक प्लांट होता है तो उसको ग्रो करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम सबको ही फेस करनी पड़ती है। तो हमें किस तरीके से सावधानी रखनी है कि इसके जो फ्लावर हैं वो रेगुलर खिलते रहें और इस प्लांट को कोई प्रॉब्लम भी ना आए। क्या होता है कि ये प्लांट सर्दियों में बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करता है और इसमें जो इसका जो एक तरीके से ग्रोइंग पीरियड होता है वो भी विंटर में काफ़ी अच्छे से होता है। वैसे तो ये एक परमानेंट प्लांट है, लेकिन इसकी जो फ्लावरिंग होती है वो विंटर में ज़्यादा अच्छे से होती है। तो इसकी केयर में सबसे पहले हम सनलाइट की बात कर लेते हैं। अगर आप इसे विंटर में ग्रो कर रहे हैं तो विंटर में इसको फुल सनलाइट चाहिए और अगर आप इसे समर में ग्रो कर रहे हैं तो फिर यहाँ पे आपको इसे मॉर्निंग की 3 से 4 घंटे की ही सनलाइट देनी होगी, अदरवाइज़ इसको सनलाइट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। विंटर की सनलाइट फुल आप दे सकते हैं क्योंकि विंटर में बहुत तेज़ धूप नहीं होती है, लेकिन हाँ, अगर विंटर में भी तेज़ धूप निकल रही है तो फिर इसको आप 4 से 5 घंटे की ही सनलाइट दीजिए, इससे ज़्यादा की सनलाइट इसे नहीं चाहिए। तो अगर आपके घर में फुल सनलाइट नहीं आती है तो फिर भी आप इस प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। और ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और इसके तो फ्लावर ना एकदम मन को मोह लेते हैं, मुझे तो बहुत पसंद है ये प्लांट। तो सनलाइट की बात मैंने आपको बता दी है। अब मैं इसकी ना थोड़ी सॉइल की बात कर लेती हूँ। तो जो इसका सॉइल होता है उसको आपको बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं रखना है उसमें। जैसे क्या होता है, आप देखिए इस समय आप मेरी सॉइल देखिए, सॉइल में वाटर तो है पर सॉगी नहीं है सॉइल। तो आपको इस तरीके की ही सॉइल रखनी होगी क्योंकि इसमें फंगस बहुत तेज़ी से लगता है और ये प्लांट मोस्टली फंगस की वजह से ही मरता है। तो अगर आपका सॉइल हमेशा भीगा रहेगा, उसमें बहुत ज़्यादा पानी रहेगा, तो इससे फिर प्लांट की रूट्स में फंगस लग सकते हैं, इसकी लीव्स सड़ जाती हैं। तो इसलिए आपको पानी का बहुत विशेष ध्यान रखना है। इसको बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन हाँ, आप एकदम कम वाटर भी मत दीजिएगा। अब चलिए इसे फर्टिलाइज़र कौन सा देते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने नीम की खली ले ली है और नीम की खली के बाद मैंने यहाँ पे एप्सम सॉल्ट लिया है। तो नीम की खली मैंने 1 स्पून ली है और एप्सम सॉल्ट लगभग 1/4 स्पून है।
इसके बाद फिर मैंने यहाँ पे जो फर्टिलाइज़र लिया है ये है बोन मील, और बोन मील भी मैंने हाफ स्पून ही लिया है और ये आप 2 महीने में एक बार दे सकते हैं। इसके बाद फिर मैंने जो चौथा फर्टिलाइज़र लिया है ये है पोटैश। ये रेड पोटैश है, ऑर्गेनिक पोटैश भी आता है, अगर आप चाहें तो उसे भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद फिर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और मिक्स करने के बाद अब मैं अपने प्लांट को किस तरीके से दूंगी ये भी आप लोग देख लीजिएगा। तो मैं 2 तरीके से प्लांट को फर्टिलाइज़र देना सिखाऊंगी आपको, आप ध्यान से देखिएगा। उसके बाद फिर एक लिक्विड फर्टिलाइज़र तैयार करूंगी, वो भी मैं प्लांट को दूंगी। फिर स्प्रे बनाऊंगी, क्योंकि मैं पूरी डिटेल में आपको एक एक चीज़ बारीकी से समझाने वाली हूँ, तो वीडियो में बने रहिएगा। ये देखिए, ये इसका क्राउन पोर्शन है। तो फर्टिलाइज़र देते समय या गुड़ाई करते समय आपको ध्यान रखना है कि ये क्राउन पोर्शन ढके नहीं, क्योंकि अगर ये कवर हो गया तो फिर आपके प्लांट्स की ग्रोथ नहीं हो पाएगी। इसी में से न्यू ग्रोथ निकलती है, इसी में से फ्लावरिंग भी होती है। तो इसको आपको दूर रखना है। जो सॉइल है वो आपकी, इसको क्राउन कहते हैं, तो इस क्राउन पोर्शन के पास बहुत ऊपर तक नहीं जानी चाहिए। तो मैंने देखिए क्या किया है, मैंने चारों तरफ थोड़ा थोड़ा सा ना गहरा गहरा गड्ढा टाइप का बना लिया है और अब इसी में मैं आपको फर्टिलाइज़र देके बताऊंगी। तो ये जो भी फर्टिलाइज़र मैंने तैयार किया था ये सभी मैं प्लांट में दे दूंगी। देखिए मैंने चार तरफ गहराई कर रखी है और उन्हीं गहराइयों में मैं थोड़ा थोड़ा फर्टिलाइज़र को दे दूंगी। ये जो फर्टिलाइज़र है ये आपको महीने में सिर्फ एक बार यूज़ करना है और जो मैंने बोन मील दिया है वो आपको 2 महीने में एक बार करना है यूज़। क्या होता है कि बोन मील एक स्लो रिलीज फर्टिलाइज़र है, तो ये धीरे धीरे अपना वर्क करता है, तो आपको बार बार देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हाँ, एक चीज़ मैं और बताती हूँ, मैंने 10 से 15 दिन पहले अपने प्लांट में वर्मी कंपोस्ट दिया था 2 मुट्ठी, तो इसलिए मैंने इस समय नहीं डाला है। अगर आप लोग चाहें तो वर्मी कंपोस्ट भी इस फर्टिलाइज़र के साथ मिक्स कर सकते हैं और मिक्स करके आप इसे अपने प्लांट को दे दीजिए। फर्टिलाइज़र जैसे और प्लांट्स को तो मैं आपको हमेशा यही सलाह देती हूँ कि शाम के टाइम पे दीजिए, पर जैसे ये gerbera है तो आप इसको दिन में ही फर्टिलाइज़र दीजिए, दिन में ही वाटर दीजिए और उसके बाद इसको ऐसी जगह पे रख दीजिए जहाँ छाँव हो, जहाँ तेज़ धूप ना आ रही हो। मैं विंटर की बात कर रही हूँ कि विंटर के टाइम पे ऐसे ही करना है, क्योंकि इसमें पानी अगर ज़रा सा भी रुका ना तो तुरंत इस प्लांट को फंगस लग जाना है। इसके बाद मैं अपने दूसरे प्लांट को भी सेम तरीके से ही फर्टिलाइज़र दूंगी, पर अब की बार मैं गहराई में फर्टिलाइज़र नहीं दूंगी, मैं ऊपर ही सॉइल के फर्टिलाइज़र को डाल दूंगी। और डालने के बाद फिर ये देखिए मैंने डाल दिया है और उसके बाद अब मैं इसी को सॉइल में मिक्स कर दूंगी। जब भी आप प्लांट को रीपॉट करें तो ध्यान रखिए इसको वेल ड्रेन सॉइल दीजिए, क्योंकि वेल ड्रेन सॉइल देंगे तो इसमें नीचे रूट्स भी बहुत अच्छे से डेवलप होंगी, प्लस इसमें छोटे छोटे बेबी प्लांट्स भी निकलते रहते हैं। तो जितनी ही वेल ड्रेन इसकी सॉइल होगी उतने ही बेबी प्लांट्स इस प्लांट से काफ़ी मात्रा में निकलेंगे। अब इसके बाद मैं इसको एक लिक्विड फर्टिलाइज़र भी देने वाली हूँ, तो चलिए अब उसके बारे में बात कर लेते हैं।
तो ये फर्टिलाइज़र आप महीने में एक बार अपने प्लांट को देंगे। एक चीज़ और बताती हूँ मैं, जैसे हमारे प्लांट में जब फ्लावर खिलता है, खिलने के बाद ये काफ़ी दिन तक रहता है, लगभग हफ्ता से 10 दिन तक ये आपके प्लांट में ऐसे ही खूबसूरत लगता है। फिर जब ये सूख जाए तो इसको यहाँ नीचे से काटिए। मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ। ये देखिए, यहाँ से काट दीजिए, ऐसा नहीं कि जहाँ से फूल स्टार्ट हुआ है आपने ऊपर बस वहीं से कट कर दिया। ये जो स्टिक है आपको पूरी काटनी होगी नीचे से, जहाँ तक आप इजीली काट पाएँ। उसके बाद फिर ये देखिए इस तरीके से न्यू न्यू बेबी प्लांट्स निकलते रहेंगे। ये प्लांट आप एक बार ले आएंगे ना, उसके बाद फिर आपको दोबारा खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे बेबी प्लांट्स ये प्रोड्यूस करता रहता है। देख रहे हैं कितना प्यारा फ्लावर है ना। हाँ जी, चलिए अब हम थोड़ा सा लिक्विड फर्टिलाइज़र के बारे में बात कर लेते हैं। तो लिक्विड फर्टिलाइज़र के लिए मैंने यहाँ पे 1 लीटर पानी ले लिया है। ये नॉर्मल टैप वाटर है और इसमें अब मैं सी वीड का लिक्विड एक्सट्रैक्ट डालने वाली हूँ। तो ये मैंने यहाँ पे लगभग 1 ml लिया है और 1 लीटर पानी में 1 ml हमें मिक्स कर लेना है। इसके बाद भी मैंने एक चीज़ और डाली है, तो इसको डालने के बाद थोड़ा सा मैं स्पून से इसे मिक्स कर दूंगी। और फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा, क्या होता है ना, इस प्लांट में ना फंगस लगने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा साफ फंगिसाइड भी मिक्स किया है। साफ फंगिसाइड मिक्स करके जब हम प्लांट्स के रूट में डालेंगे ना, तो उससे हमारे जो सॉइल में फंगस होगा या रूट में जो कोई फंगस होगा वो भी ठीक हो जाएगा। और सीवीड का जो लिक्विड एक्सट्रैक्ट होता है ये हमारे प्लांट की रूट्स को बहुत हेल्दी बनाता है, हमारी सॉइल को रिच कर देता है और प्लांट को ना इम्यूनिटी भी देता है। तो इसलिए ये फर्टिलाइज़र आप ज़रूर अपने प्लांट में दीजिए। और ये देखिए मैंने अपने दूसरे प्लांट में भी थोड़ा सा डाल दिया है, क्योंकि मैंने अपने प्लांट को फर्टिलाइज़र दिया है इसलिए मैं बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाल रही हूँ, सिर्फ उतना ही पानी डाल रही हूँ जितना मेरे प्लांट्स की सॉइल एब्जॉर्ब कर ले। अब इसको फंगस से बचाने के लिए, जैसे हमने सॉइल में तो डाल दिया फंगिसाइड, लेकिन अब हमें इसे इसकी लीव्स पे भी स्प्रे करना होगा। तो आप क्या करिए, जैसे 15 दिन में एक बार फंगिसाइड स्प्रे कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पे 1 लीटर पानी में लगभग 2 ग्राम फंगिसाइड लिया है और आप 15 दिन में एक बार फंगिसाइड स्प्रे करिए और 15 दिन में एक बार इंसेक्टिसाइड स्प्रे कर दीजिए। तो इस तरीके से महीने में 2 बार स्प्रे करना है आपको, एक बार फंगिसाइड और एक बार इंसेक्टिसाइड। और स्प्रे करना है बहुत ध्यान से, क्योंकि इसकी लीव्स काफ़ी लंबी लंबी होती हैं, तो ऊपर की तरफ इंसेक्ट नहीं जाते, खासकर नीचे की तरफ चिपक जाते हैं और वो हमें दिखते भी नहीं है जल्दी, और फंगस भी लग जाता है और हमें पता भी नहीं चलता है। तो स्प्रे करते समय ध्यान रखिए और स्प्रे ना मॉर्निंग में करिए, जो खूब सुबह सुबह का समय होता है ना, उस समय स्प्रे अच्छे से कर देंगे ना आप, तो फिर दिन भर में वो अच्छे से सूख जाएगा। विंटर की बात मैं कर रही हूँ क्योंकि विंटर में फंगस के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ऐसे में अगर आप शाम को स्प्रे कर रहे हैं और अगर बाय चांस पानी नहीं सूखा अच्छे से, तो उसी समय लीव्स में फंगस लग जाएगा आपके प्लांट में। तो इसलिए दिन में ही करिए, दिन में मतलब सुबह सुबह कर दीजिए जब तेज़ धूप नहीं होती है। तो जैसे जैसे दिन चढ़ेगा, धूप निकलेगी, हमारी जो लीव्स के ऊपर पानी होता है वो अपने आप ही ऑटोमेटिकली सूखता चला जाएगा। एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा, जैसे कोई भी लीव अगर आपके प्लांट की ऐसी है जो सॉइल में लग रही है या सॉइल को टच कर रही है तो उस लीव को आप तुरंत हटा दीजिए। आप देखिए मेरे प्लांट्स की सारी लीव ऊपर की तरफ है, नीचे की तरफ कोई लीव आप नहीं देख रहे होंगे। क्यों? क्योंकि मैं इसको रेगुलर बेस पे हटाती रहती हूँ, क्योंकि जब सॉइल में टच होती है लीव्स तो वो भी फंगस क्रिएट करती है, तो इसलिए इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो प्लांट से रिलेटेड जितनी भी बारीकियां थी और जो जो ज़रूरी चीज़ें थी वो सभी मैंने आपको बता दी हैं। तो कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और प्लांट से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप कमेंट्स के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।